नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study exam में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं UPSSSC PET के लिए जनरल साइंस के बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन के साथ। ज़्यादा देर का यहाँ पे आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं एक बात बोलना चाहूँगा, जितने भी लोग हमारे चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और UPSSSC PET की हो, चाहे लेखपाल की हो, चाहे आप लोग की रेलवे के एग्जाम्स हो, चाहे एमटीएस का हो, दोस्तों कोई भी एग्जाम क्यों ना हो, अगर जनरल साइंस आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। क्योंकि दोस्तों ये मैक्सिमम रिपीटेड क्वेश्चंस को हमने यहाँ पे आपके साथ रखा है, जो मैक्सिमम इस टाइप के क्वेश्चंस को ही पूछा जाता है और इस टाइप के क्वेश्चन ही एग्जाम्स में आते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो के साथ। नंबर वन, शरीर में रक्त बैंक का काम कौन सा अंग करता है? शरीर में रक्त बैंक का काम कौन सा बैंक करता है? तो दोस्तों सही उत्तर है आपका फेमेंट। फेमेंट यानी कि स्प्लीन, ठीक है, स्प्लीन आपका यहाँ पे रक्त बैंक का काम करता है। अगला प्रश्न, हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की इकाई का क्या कहलाई कहलाती है? तो दोस्तों इसका उत्तर है क्वांटासम, ठीक है, यानी कि क्वांटासम। अगला प्रश्न, शरीर में रक्त की सफ़ेद कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है? तो दोस्तों उसका सही उत्तर है शरीर की बीमारियों से बचाना। आपको पता होगा व्हाइट ब्लड सेल्स दोस्तों आपकी बॉडी के मतलब कि एक तरह से इम्यूनिटी का काम करते हैं और ये आपकी बीमारियों से लड़ाई करते हैं, इसीलिए शरीर को बचाने का काम ये होता है वाइट ब्लड सेल्स का, यानी कि आपका सफ़ेद कोशिकाएं, ठीक है, white blood cell, W B C, R B C जानते होंगे ना। तो आर बी सी होता है red blood cell, W B C होता है वाइट ब्लड सेल। मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो दोस्तों वो होते हैं दो चैम्बर्ड, मतलब कि टू चैम्बर्ड उन लोग का होता है, ठीक है, हृदय। अगला प्रश्न, मानव शरीर में रक्त में अवांछनीय पदार्थों को पृथक करने का कार्य कौन सा अंग करता है? मतलब कि दोस्तों आप समझ सकते हैं कि ह्यूमन बॉडी में जो वेस्ट मटेरियल निकालने का काम जो होता है वो मैक्सिमम काम किसका होता है? वक्र का, यानी कि दोस्तों किडनी, ठीक है। यहाँ ये स्पेलिंग थोड़ी गल-, गलत है, ये के आई होता है, ठीक है, एन ई वाई होता है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। चालीस वर्ष पूरे हो जाने पर चर्चित अप्सरा क्या है? उत्तर, इसका सही उत्तर है दोस्तों न्यूक्लियर रिएक्टर, ठीक है। चालीस वर्ष पूरे हो जाने पर चर्चित अप्सरा क्या है? यह है न्यूक्लियर रिएक्टर। अगला प्रश्न, डायनामो का क्या कार्य है? डायनामो का क्या कार्य है? यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन ही डायनामो का कार्य है। चलिए अगला प्रश्न, पीएचएलएनडी से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया जाता है?
तो दोस्तों सही उत्तर आपका उत्तर यहाँ पे है आपका रेडियम, ठीक है। अगला प्रश्न, गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का कारण क्या है? उसकी त्वचा में मेलानोफोर नामक असंख्य रंग द्रव्य कोशिकाएं की उपस्थिति के कारण गिरगिट अपना रंग बदल सकता है, इसीलिए, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो दोस्तों सही उत्तर है आपका सेलुलोज, ठीक। अगला प्रश्न, समुद्र में, समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में वार्षिक वलय यानी कि एनुअल रिंग्स क्यों नहीं होते? तो दोस्तों सही उत्तर है आपका यहाँ पे क्योंकि यहाँ की जलवायु में स्पष्ट भिन्नता नहीं होती है, इसी वजह से। अगला प्रश्न, वृद्धावस्था का अध्ययन विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो दोस्तों ये होता है जिरेंटोलॉजी, ठीक है, जिरेंटोलॉजी के तहत में। डोलोमाइट कैकस किसका अयस्क है? तो दोस्तों कैल्शियम का है, ठीक है। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? दोस्तों खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो दोस्तों सही उत्तर है विटामिन सी, ठीक है। जैसे कि आपका संतरा हो गया, नींबू हो गया, इसमें दोस्तों खट्टापन सा होता है, तो इसमें से दोस्तों विटामिन सी आपका पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो दोस्तों हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो दोस्तों सही उत्तर है इसका न्यूक्लियर फ्यूजन पर, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रोटीन की खोज किसने की थी? तो दोस्तों सही उत्तर है आपका रदरफोर्ड ने, ठीक है। प्रोटीन की खोज आपकी रदरफोर्ड ने की थी। अगला प्रश्न, कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? तो दोस्तों ये है आपका सॉलिड लिक्विड गैस में कौन सी चीज़ आपके ऐसा पदार्थ है जो हर एक स्टेट में पाया जाता है, यानी कि सॉलिड लिक्विड और गैस जो होता है, यानी कि हमारा पानी, पानी हमारा हर तीनों अवस्था में पाया जाता है। हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है? कैरेट दोस्तों क्या कहलाता है हीरे के संबंध में? तो दोस्तों हीरे के भार का मात्रक यानी unit of weight of diamond is known as carat, ठीक है। इस चीज़ को समझिएगा आप लोग। अगला प्रश्न, गैल्वनीकृत लोहे पर किसका लेप होता है? दोस्तों गैल्वनीकृत लोहे पर किसका लेप होता है? तो दोस्तों ये होता है आपका जिंक का। अगला प्रश्न, गैल्वनीकृत लोहे पर किसका लेप होता है? तो ये दोस्तों जिंक का होता है। अगला प्रश्न दो बार रिपीट हो गया, कोई बात नहीं दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो दोस्तों सही उत्तर है आपका सीवी रमन द्वारा रमन प्रभाव की खोज के करने के दिन के उपलक्ष्य में इसको मनाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो दोस्तों सही उत्तर है आपका क्वांटोसम, क्वांटसम, ठीक है। अगला प्रश्न, पृथ्वी का औसत घनत्व क्या है? तो दोस्तों ये है minus five point five gram पर घन सेंटीमीटर, ठीक है। अरे माइनस नहीं है, सॉरी, ये 5.5 ग्राम घन पर सेंटीमीटर है। अगला प्रश्न, सूर्य सदैव पूर्व से क्यों निकलता है? क्योंकि इसका उत्तर है दोस्तों, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इसी वजह से सूर्य उदय हमारा पूर्व से होता है, ठीक है। पौधों में वाष्पोत्सर्जन दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों ये आपका सही उत्तर है यहाँ पे पोटोमीटर का, ठीक है, याद रखिएगा पोटोमीटर का। अगला प्रश्न, रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या है? रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या है? रासायनिक सूत्र, तो दोस्तों सही उत्तर है P B three O four, ठीक है, ये थ्री नीचे रहेगा और फोर भी नीचे रहेगा, ध्यान दीजिएगा। P B three O four red lead का रासायनिक सूत्र पूछा है, रेड लीड का, ठीक है, रेड लेड का। अगला प्रश्न, मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? तो दोस्तों उत्तर आपका कोलन में बैक्टीरिया द्वारा, ठीक है, कोलन में बैक्टीरिया द्वारा होता है। अगला प्रश्न, डार्क एवेंजर क्या है? दोस्तों डार्क एवेंजर क्या है? दोस्तों एवेंजर सुन के आप लोग फिल्मी वाला एवेंजर मत समझ लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे एक डार्क एवेंजर आपका यहाँ पे एक बहुत ही मतलब कि एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है जहाँ पे दोस्तों ये वायरस की बात की जाती है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा मतलब फेमस है ये डार्क एवेंजर वायरस के लिए, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, फाइकोलॉजी के तहत विज्ञान का किस शाखा का अध्ययन किया जाता है? फाइकोलॉजी के तहत विज्ञान की किस शाखा का अध्ययन किया जाता है? तो दोस्तों ये है उत्तर आपको हो जाएगा शैवाल, यानी कि एल्गी का, ठीक है, एल्गी हो जाएगा। किस विटामिन को कोबाल्ट पाया जाता है? किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो दोस्तों उत्तर है आपका बी ट्वेल्व में, ठीक है। अगला प्रश्न, मेनिनजाइटिस त्वाविक शोथ नामक रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित हो जाता है? तो दोस्तों उत्तर है आपका मस्तिष्क, ठीक है, ध्यान रखिएगा मस्तिष्क का। मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनने का प्रमुख कारण क्या है? दोस्तों ये हिपरिन की उप-, उपस्थिति, जिसकी वजह से मानव शरीर में थक्का नहीं बनने का ये प्रमुख कारण है, ठीक है, हिपेरिन की उपस्थिति, याद रखिएगा। चाय बनाने के लिए विद्युत द्वारा केतली में पानी किस विधि द्वारा गर्म होता है? तो दोस्तों ये हो गया आपका कन्वेक्शन द्वारा, ठीक है, याद रखिएगा कन्वेक्शन द्वारा। अगला प्रश्न, वृद्धों को चिकित्सा शास्त्रीय अध्ययन यानी मेडिकल स्टडी को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ये हो गया गैरियाट्रिक्स, ठीक है, तो ये आपका गैरियाट्रिक्स हो गया। अगला क्वेश्चन और ये फाइनल क्वेश्चन है, तो दोस्तों हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? तो दोस्तों ये होता है आपकी ग्लूकोज की वजह से, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे और क्वेश्चंस आप अगर चाहते हैं कि मैं इसी टाइप के और क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करूं, आपके लिए अगर ये फायदेमंद साबित हो रहे हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमको ये चीज़ लिख के जरूर बताएं कि सर इसका सेकंड पार्ट, थर्ड पार्ट और भी पार्ट्स लेके आइए ताकि हमारी प्रैक्टिस मैक्सिमम से मैक्सिमम हो सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों ऐसी और वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे और दोस्तों इससे आपकी बहुत ही ज़्यादा मैक्सिमम प्रैक्टिस होती रहेगी ताकि आप एग्जाम से मैक्सिमम इन क्वेश्चंस को लगा सकें और ये क्वेश्चंस आपके लिए एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित होंगे, क्योंकि इन क्वेश्चन की वजह से दोस्तों आपके जनरल साइंस के क्वेश्चंस बिल्कुल भी गलत नहीं होंगे, जिससे आप मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर स्कोर कर सकते हैं इस एग्जाम में। ओके, तो थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।